भारत को टी टॉन्टी विसकब 2024 जिताने वाले रोहिस सर्मा और जैस्पीर्ट बुम्रा है एक ICC आवार्ड के चक्कर में एक दूसरे के आमने सामने आगा है और अब दोनों में ही मुकाबला चल रहा है कि ये वाला आवार्ड कौन जीतेगा जिया बैसे तो टी टॉन्टी व मौनों खिलाडियों के कौसल से पराक्रम से ही भारती टीम बड़े आसानी से बिना किसी रोक्तों के सभी में जीती चली गई और पूरे टूनामेंट में अनबीटन रहते हुगे 2020 कप का किताब जीत लिया लेकिन अब यहां दोनों ही धुरंदर एक दूसरे के सामने खड़ हो गए हैं आई सीची का एक अवार्ड जीतने के लिए तो कौन सा अवार्ड हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं तो एक अवार्ड है आई सीची पिलियर अब दा मंत अवार्ड जो कि जून माई के लिए जिसमें टी टॉन्टी बिसकप आयो जुद किया गया था यहां पर पहला नौमीनिसन है भारत के कटतान रोहिसर्मा का जिनोंने पूरे टूर्ञामेंट में सांदर भले बाजी की साता शाम सांदार कप्तानी भी किया दूसरा नौमीनिशन है भारत तीसरा नोमिनेशन है अफगानिस्तान के ओपनर बल्लेबाज गुर्वाज का जिन्होंने पूरे टूनेमेंट में सांधार बल्लेबाज की तो हमने जाए डालते हैं तीनों इखलाडियों के बिसकप के प्रदार संपाज जिसके आधार पर की इनको ये अवार्ड दिया जाए प्रदाशन के दोरान लगाए थी ये तो इनका ओवर रॉल बिसकप का प्रदाशन हो गया लेकिन अगर हम इनकी मैच दर मैच की बात करें तो यहां पर हमें कुछ प्रदाशन इनका फीका नजर आता है जैसे कि उन्होंने पहले मैच में आईलन के खिलाब तो सांधार अर् मनाई मात्र 41 गांदों में सेमी फाइनल में संतामनन मनाई मातर 49 गांदों में हालां कि इसके बाद इस आउट अपरीका के खिलाब पाइनल में फिर से बिफल रहे अब बात करते हैं जस्पी दुम्राय की पहले देखते हैं इनकी ओवर रॉल रिकॉर्ड को इन्होंने कैसा प्रदासिन की अभी सुकप में तो कुल मिला करके इन्होंने आठ मैच खेले जिनमें 15 विक्ट लिए इनका बैस्ट जो प्रदासिन रहा वो 7 रंदे करके 3 विक्ट कर रहा एकॉनमी इनकी 4 दसनों लोग साथ करी जो चीटों टिकेर के साब से बहुत ही सांधार है और से इनका कोई बिक्ट नहीं मिलाता अफग्छानिस्तान इखलाभ साथ अंदे करके 3 विक्ट लिए जो कि इस ट्यूनमेंट मेंखा बेस्ट परफॉमेंस रहा बंगलादेस कि कि खिलाफ 13 रंदे कर 2 विक्ट लिया इंग्लैंड कि खिलाभ 12 रंदे करके 2 विक्ट लिए और फाइनल म आज इस विस्सकप में सबसे बड़े स्कोरर रहे हैं इनका बैस्ट स्कोर असी रन रहा उसाद इनका लगबग 35 का था इस्ट्राइक रेट 124 से जादा का और इस दोरा इनके बल्ले से तीन तीन हाफ सेंचुरी निकली अब नज़र डाल लेते हैं इनके हर एक मैच के अलग ल इस फ़लाब जीरो रन बनाया इंडिया इक लाग बनाये लेकिन ऐस्ट्रेली खिलाब एक बार फिर से इनका बल्ला गढ़ जा और उननेंचास गयादों में सांदर शाट रनों की इनौन नें बेमिसाल पारी खेली और ऑस्ट्रेली से खिलाप हाला कि ये कुछ नहीं कर सके और साउट अपरे किलफ चाहीं फाइनल में उन्होंने 55 गैनों में 43 अनों की पारी खेली तो देखा आपने भारत को टीटोंटे बिसकफ जिताने वाले दो धुरंदर खिलारी एक आइसीची अवार के चक्कर में ही एक दूसरे के आमने सामने खड़े हैं एक दूसरे से तकरा लिए खड़े हैं तो आप लोगों क्या लगता है कि इन तीनों नॉमिनेशन में थे कौन सा खलाड़ी वह है जो इस आइसीची अवाड को जीत सकता है बैसे अगर मेरा कहा माने तो यहां पर रोष सर्मा का तो इस अवार्ड को जीतना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है त लेकिन अगर हम यहां पर जैस्पृत बुम्राय का प्रदाशन देखे हैं जैसा कि हम उनकी आखड़े देखे हैं तो हर एक मैच में उनका प्रदाशन काफी अच्छा रहा उन्होंने लगवग हर मैच में बिकट लिए और पूरे टूनाइमेंट में लगाता बिकट लेकर क कि अपनी दंपर के सारे मैच जताते होगे पूरे टूनाइमेंट का प्लेयर अफड़ सीरीज खताब उन्होंने अपने नम किया तो ऐसे में मुझे लगता है कि आई सीची का एक बिलेयर अफड़ मन्थ अवार्ड इस बार जस्पृत बुम्राय के नाम आने वाला आप लो